आज में आप लोग को जो डिस्प्ले सेटिंग है इसके बारे में आप लोग को फुल इन्फोर्मेशन देने वाला हूँ कि इसको आप लोग को कैसा रखना ची तो आप लोग का फोन हीट लैग एंड गैसर आप लोग का हीट सौर्ट भी बहुत ज़्यादा लगेगा एंड कैस आप लोग का जितना हीट होता है लैग होता है हैंग होता है सब कुस गैस इहाँ पर प्रॉब्लम गैस फिक्स हो जाएगी और कैसर आप लोग को क्या डिस्प्ले कॉलिटी रखना चीए क्रिया ग्राफिक्स रखना चीए ग्राफिक्स में आप लोगो OC रखना चीए और जितनी भी सेटिंग थेखने को एक दाता ही जाएगी एंड भाई लोग इंसाराम पर फॉलो करें भाई को इंसाराम करने में गाईस यूनिक एफटिप्स एंड कैसे अपना फ्रीफार का लेवल और रैंक जरूर से कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजेगा चले आज की जमाकेदार वीडियो को तुरंत ही स्टार्ट करते हैं इस यहाँ पर सबसे नीचे जो पहला उप्सन आता हुए है इस यहाँ पर गन सौट अलर्ट अगर आप लोग इसको आप पे रखोगे तो अगर एनिमी कहीं से फायर कर रहा है तो आप लोग डिस्प्लेय पे कोई भी ऐप्सन या फिर घैस कोई भी एम नहीं आएगा लेकिन जैसे आप लोग इसको अन पे क्लिक करते हो दन कैसे आप लोग कोई भी एनिमी फायर आपको मार भी रहा है फिर अगला जो ऑप्सन होवे है यहाँ पर नौच स्क्रिन अगर अगर आप लोग नौच स्क्रिन को आफ रखोगे तो आप लोग के जो इस पूरी फूल दिखेगी जैसे मेरी यहां पर दिख रहीं आप लोग देख सकते हो यहां पर कोई भी गैप नहीं है गेम खेलते हैं स कई लोग को पसंद भी है तो guys मैं तो इसको off रखता हूँ क्योंकि मुझे full screen पसंद है तो guys तो आप लोग भी अपने हिसाब से off या फिर on रख सकते हो फिर guys यहाँ पर है mini map इसमें guys दो option है पहला guys north up and दूसरा guys rotating तो guys अगर आप लोग इसको north up पे रख लोगे तो बाई देको game खेले में बहुत आप लोग को परिशानी होगी and guys कोई भी बंदा इसको north up पे करके नहीं खेलता क्योंकि यहाँ पर सब आप लोग को उल्टा पूल्टा दिखेगा अजीब लगेगा वही guys अगर आप लोग इसको rotating पे रखते हो तो guys आप लोग जिस तरफ जाओगे उस तरफ का map भी घुमेगा and guys आप लोग को इदा मच तरीके समझ में आएगा सभी pro player guys इसको rotating पे रखते हैं तो आप लोग guys जब यहाँ पर flight के अंदर जाओगे तो देखो आप लोग का map छोटा बड़ा हो रहे वैसे guys जब आप लोग जीफ लाइन भी पकड़ोगे तो आप लोग का map छोटा बड़ा होगा तो guys आप लोग इसको अपने accounting रख सकते हो मैं तो guys इसको off रखता हूँ चाहो तो आप लोग off या फिर on कुछ भी रख सकते हो फिर guys अगला जो option है वे guys यहाँ पर high FPS अगर आप लोग इसको normal पर रखोगे न तो आप लोग का phone laggy लएगी चलेगा आप लोग का phone जादा heat होगा आप लोग की skin बहुत ज़दा hard चलेगी आप लोग की bullet लेट निकलेगी गन से and guys वहीं अगर आप लोग इसको high पर select करते हो न then guys इर आप लोग का जो phone है वे guys यहाँ पर बहुत दा smooth हो जाएगा आप लोग का phone भी heat नहीं करेगा और guys इर आप लोग की bullet है न वे guys इर आप लोग के बंदोग से तेज निकलेगी अगर सामने उला बंदा guys low fps पर खेल रहे न तो आप guys अगर same type पर दोनों बंदे fire करते हो enemy and up तो guys इर आप लोग ही bullet जल्दी निकलेगी and guys सभी लोग इसको high पर करके खेलते हैं मैं खुद इसको high पर रखता हूँ आप लोग भी इसको high पर ही set करना guys इर अगला जो option है guys display graphics quality अगर guys आप लोग इसको classic normal default पर रखते हो then guys इर आप लोग का कुछ यहाँ पर display ऐसा दिखेगा जो guys से थोड़ा अजीब लग रहा है क्योंकि इसमें कोई भी filter नहीं है वही guys अगर आप लोग setting में आते हो और guys इसको यहाँ पर bright पर करते हो न तो guys इर आप लोग देखो यहाँ पर guys इर आप लोग के थोड़ा थोड़ा चमकीला हो जाएगा और आप लोग के जो घासे होए guys यहाँ पर बड़ी बड़ी दिखने start हो जाएंगी और guys इर आप लोग इसको वीवेट पर set कर देते हो यहाँ पर देखो आप लोग को चमकीले के साथ guys इहाँ पर थोड़ा थोड़ा darkness भी देखने को मिलती है वही guys अगर आप लोग इसको आते हो और guys sir ocean पे कर दोगे then guys पूरा आप लोगा display चमकीला हो जाएगा आप लोग घास बड़ी बड़ी दिखेंगी और guys आप लोग को shadow, ocean मतलब guys sir सब कुछ एदा मच तरीकेस दिखेगा तो guys sir सबी लोग इसको ocean पर रखते हैं और guys सबसे अच्छा filter भी guys sir ocean है तो guys sir आप लोग भी इसको ocean पर रखना मैं खुद इसको ocean पर ही रखता हूँ अगला जो option है shadow and guys उसके उपर एक और option है guys sir high race अगर guys sir आप लोग shadow को on पर रखते हो then guys sir high race को भी अगर आप लोग के अंदर ही guys जो मेरा character है उसकी आप लोग को shadow दिख रही होगी तो guys sir shadow को on रखने पर आप लोग के guys free fire के अंदर जो भी चीज़ है उसकी आप लोग को यहाँ पर shadow दिखेगी जैसे मैं emote करा तो इसकी भी shadow आरी है मेरे pet की भी shadow आरी है आप लोग देख सकते हो यहाँ पर इसकी भी shadow आरी है वैसे guys जब आप लोग ब्यार राएं खेलते हो CS rank तो guys sir आप लोग के हर एक enemy की shadow आएगी आपकी shadow आएगी हर एक जिज की आप लोग को shadow देखने को मिलेगी and guys sir जो आप लोग का यहाँ पर आप लोग इसको हाई पर रखोगे तो आप लोग जो कैटर हुए बहुत अच्छे तरीके से दिखेगा मता हाई रेस का मतलब है कि आप लोग की जो क्वालिटी है डिस्पले की वे और भी यहाँ पर इंक्रीज हो जाएगी आप लोग सब कुछ एकदम एच्डी में आप लोग को दिखेगा एकदम अच्छ तरीके से तो अगर आप लोग का फोन 6 या फिर 8 जीवी रेम का है तो कभी आप लोग इन दोनों ऐप्शन को अन रखना नहीं स्मूद स्टेंडर अल्ट्रा मैक्स एंड गएस देखो मैक्स पही आप लोग का जो गईस इहां पर हाई रेस एंड सेड़ हो हो ही केवल हाई एंड ओन रहेगा ठीके वहीं कैस अगर आप लोग इसको अल्ट्रा पर करोगे तो यह दोनों आप से आप लोग के सामने से चल तो गैस वहीं पर आते हैं उसी बात पर कि अल्ट्रा पर आप लोग को हाई रेस एंड सेड़ो का उप्शन चला गया हो वहीं कैस अगर मैं इसको मैक्स पर करता हूं देन कैस यहां पर कुछ ऐसा सजेशन आएगा और गैस मैं इसको ओके कर दूंगा तो गैस आप लोग का यहां पर मैक्स पर खेलोगे तो आप लोग का हाई रेस एंड साइडो आटोमेटिक यहां पर आप लोग को अप्शन आ जाएगा ओन करनेगा ठीके तो गैस आप लोग को एसी देखने को मिलेगी एंड कैस वहीं पर बात करें अल्ट्रा पर तो गैस देखो यहां पर हाई एंड साइडो को अप्शन जा चुका है एंड जिनका छेजी वी रेम का फोन है वे गैस यहां पर अल्ट्रा पर गेम प्ले कर सकते हैं ठीके एंड गैस अल्ट्रा पर डिस्पे कॉलिटी आप लोग की थोड़ी सी यहां पर डाउन हो जाएगी बट गैस आप लोग को पता हो चुकी है अपर यहां पर तो गैस हाई रेस एकदम ही खतम हो चुका है एंड डिस्पेले कॉलिटी आप लोग की थोड़ी सी जादा ही लो हो चुकी है एंड सेडो आप लोग के वल गैस लॉबी के अंदर ही देखने को मिलेगा अगर आप लोग इस टैंड रखते हो तो हाई आप लोग को इन लोबी के अंदर ही की सेडों देखने को मिलेगी और लोग को कोई भी प्राकार की सेडों नहीं मिलेगी आप लोगी डिस्पेल एकॉलिटी एकदम ही कम हो जाएगी आप लोग यहाँ पर देख से तो जो गैसर मतब लग रहा है बोज़दा खराब बर्ट गैसर इस पर भी गेम अच्छा चलेगा तो भाई जिनका 1GV, 2GV RAM का फोन है वे यहाँ पर गैसर मैं पता दू जिनका 1GV, 2GV RAM का फोन है वे स्मूथ पर खेलेंगे जिनका 3GV, 4GV RAM का फोन है वे इस्टेंडर पर खेलेंगे जिनका 6GV RAM का फोन है वे अल्टरा पर खेलेंगे और जिनका 8GV RAM का फोन है वे मैक्स पर खेलेंगे ठीक है तो guys देखों यहाँ पर मैंने आप लोगो totally guys sir सारी display quality बता दी है आप लोगो कैसे क्या रखना है and guys sir एगदा मच तरीके से आप लोगो बता है so I hope guys sir आप लोगो हमारी आच्छी वीडियो पसंद आई होगी अगर guys वीडियो पसंद आई